हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड और विवाद, और अगर मैं इसको और भी गहरे तौर पे बताने की कोशिश करूं तो झारखंड और नियुक्ति में विवाद होना यहाँ पे लाजमी है। चोली दामन का रिश्ता रहा है झारखंड में। फिर से एक बार एक और नई भर्ती पे रोक लगा दी गई है। क्या रीज़न है, क्यों ये रोक लगाई जा रही है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। देखिए, आदर्श विद्यालय यानी कि उसे आप उत्कृष्ट बोलो या मॉडल स्कूल बोलो, वहाँ पे जो शिक्षक नियुक्ति कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी होने वाली थी उस पर रोक लगा दी गई है। आज के प्रभात खबर की ये न्यूज़ है। अब ईडब्ल्यूएस के आरक्षण के साथ शुरू होगी नियुक्ति प्रक्रिया। ऐसा क्यों कहा गया है, देखिए, झारखंड शिक्षा परियोजना, ये सर, ये जो इकाई है सरकार की, ये जो मंत्रालय है, एक्चुअली ये इंस्टीट्यूशन है, इसके द्वारा जो है यहाँ पे वैकेंसी तीन हज़ार शिक्षकों की टोटल झारखंड में रिक्रूटमेंट होने वाली थी संविदा यानी कि कॉन्ट्रैक्चुअल आधार पे। तो यहाँ पे देख लीजिए, इस दौरान राज्य सरकार द्वारा जिला स्तरीय नियुक्ति में ईडब्ल्यूएस आरक्षण को स्वीकृति दे दी गई थी। इसके नियुक्ति को रोकने का निर्णय लिया गया है। इसका क्या रीजन है यहाँ से आप देख सकते हो। उत्कृष्ट विद्यालय व प्रखंड स्तरीय मॉडल स्कूलों में नियुक्ति के लिए फिर से आरक्षण रोस्टर क्लियर किया जाएगा। अब सरकार के निर्णय के अनुरूप 10% आरक्षण ईडब्ल्यूएस कोटि के अभ्यर्थियों को दिया जाएगा। उल्लेखनीय है कि प्लस टू और हाई स्कूल दोनों में जिला स्तरीय आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा। अब देखिए खेल क्या होगा। आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म डाला था ना, वो हो गया खत्म। अब देखना ऐसा होने ही वाला है, क्योंकि किसने फॉर्म डाला फिर से उसके लिए अलग से जो है आप आरक्षण रोस्टर का पालन करते हुए फिर से भरोगे तो कुल मिलाकर बात है कि आपने जो सौ रुपये का डीडी बनाया था या पचास रुपये का डीडी बनाया था वो हो जाएगा गड़बड़। अब बताइए इन सारे चीज़ों को लेकर स्टूडेंट क्यों भुगते, स्टूडेंट को क्यों परेशानी हो इस मामले को लेकर, आप समझिए इन सारे चीज़ों को। इससे क्या नुकसान हो रहा है स्टूडेंट का, ऐसे आप समझो। पैसे तो गए, समय भी गया, आपने बैंक में एक दिन अपना बिताया, पोस्ट ऑफिस के लिए लंबे लंबे लाइनों में लगकर आपने स्पीड पोस्ट या फिर आप निबंधित डाक के द्वारा आपने पोस्ट को भेजा। तो सरकार ऐसी गलतियां कच्चे पक्के काम क्यों करती है जिससे स्टूडेंट को नुकसान हो, और हर कोई अपने लाइफ में व्यस्त है। और ऐसे में ऐसी चीज़ों पे सरकार का जो ये ढुलमुल रवैया है, इस पे आपका क्या कहना है, नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें, क्योंकि आपके राय से ना, वो बोलते हैं ना बटरफ्लाई इफेक्ट, इसके बारे में आप गूगल कर लेना what is butterfly effect. एक छोटी से छोटी चीज़ भी ना आपके लाइफ में इम्पैक्ट डालती है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आदर्श विद्यालय में जो ये रोक लगाई गई है इस पर आपका क्या विचार है, क्या आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, क्या आप आपका जो फ्रीडम ऑफ स्पीच के तहत आप इसकी राय नीचे कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.